प्रिय व्यूअर्स, यह Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट pcs से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएंगे। हमें आशा है कि यह प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित। तो चलिए देखते हैं आज के अपने पहले प्रश्न को। सशस्त्र बल अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अशांत क्षेत्र को भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौंतीस में परिभाषित किया गया है तथा इसे जीवन रेड्डी समिति की सिफारिश के आधार पर अधिनियमित किया गया है। उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी, सशस्त्र बल अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन की धारा टू बी में अशांत क्षेत्र को परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार अशांत क्षेत्र का अर्थ उस क्षेत्र से है जिसे इस अधिनियम की धारा तीन के तहत जारी अधिसूचना द्वारा अशांत क्षेत्र घोषित किया गया हो। भारतीय संविधान में ऐसे क्षेत्र को परिभाषित नहीं किया गया है, अतः कथन एक सही नहीं है। जीवन रेड्डी समिति का संबंध सशस्त्र बल अधिनियम से है। समिति ने इस कानून को दमन का प्रतीक बताते हुए इसे निरस्त करने की सिफारिश की थी, इसीलिए कथन दो भी सही नहीं है। समिति ने वर्ष दो हज़ार पाँच में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें निम्नलिखित सिफारिशें शामिल थी। अफस्पा को निरस्त किया जाना चाहिए और गैर कानूनी गतिविधियां अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ में उचित प्रावधान शामिल किए जाने चाहिए। सशस्त्र बलों और अर्धसैनिक बलों की शक्तियों को स्पष्ट रूप से निर्दिष्ट करने के लिए यूएपीए को संशोधित किया जाना चाहिए। प्रत्येक जिले में जहां सशस्त्र बल तैनात हैं, शिकायत प्रकोष्ठ स्थापित किए जाने चाहिए। सार्वजनिक व्यवस्था पर द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की पांचवी रिपोर्ट में भी अफस्पा को निरस्त करने की सिफारिश की गई है। हालांकि इन सिफारिशों को अब तक लागू नहीं किया गया है और इसीलिए विकल्प सी इसका सही उत्तर है। दूसरे प्रश्न को ध्यान से देखिए। कोरेगांव के युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा कथन सही नहीं है। यह युद्ध एक जनवरी अठारह सौ अठारह को ईस्ट इंडिया कंपनी और पेशवा के मध्य हुआ था तथा इस युद्ध में पेशवा बाजीराव द्वितीय की पराजय हुई। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर क्या होगा सोचकर बताइए।
ऑप्शन डी, कोरेगांव का युद्ध 1 जनवरी 1818 को ईस्ट इंडिया कंपनी और पेशवा के मध्य हुआ था। इस युद्ध में महार सैनिकों ने बाजीराव द्वितीय के नेतृत्व वाली एक विशाल सेना को परास्त कर दिया था। अतः कथन एक और दो दोनों सही है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने युद्ध में शहीद सैनिकों की स्मृति में कोरेगांव में एक विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। हाल ही में सुधा भारद्वाज, जिन्हें वर्ष 2018 में भीमा कोरेगांव मामले में गिरफ्तार किया गया था, उनकी जमानत पर सर्वोच्च न्यायालय ने मुहर लगा दी थी। वे पिछले दो वर्षों से अधिक समय से जेल में थी और इसीलिए विकल्प डी इसका सही उत्तर है। तीसरे प्रश्न को देखिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए सही कथन का चयन करें। ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस वायरस संक्रमित व्यक्ति की प्रतिरक्षा कोशिकाओं में तेजी से वृद्धि करता है। एचआईवी के संक्रमण को बढ़ने से रोकने में हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की प्रमुख भूमिका हो सकती है तथा एचआईवी के उपचार में संयुक्त एंटीरेट्रोवायरल थेरेपी का उपयोग किया जाता है। केवल एक, केवल एक और दो, केवल एक और तीन, एक दो और तीन, कौन सा कथन सही होगा? ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी कथन ठीक है। ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस संक्रमित व्यक्ति की प्रतिरक्षा कोशिकाओं में तेजी से वृद्धि करता है, जिससे ये कोशिकाएं मानव शरीर की अन्य कोशिकाओं को नष्ट करने लगती हैं। हाल ही में भारत विज्ञान संस्थान के शोधकर्ताओं द्वारा किए गए एक शोध में इन कोशिकाओं की वृद्धि दर को कम करने में हाइड्रोजन सल्फाइड को अधिक प्रभावी पाया गया है। अतः कथन एक और दो सही है। इस खोज ने एचआईवी के विरुद्ध अधिक व्यापक एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी विकसित करने का मार्ग प्रशस्त किया है। विदित है कि वर्तमान में प्रयोग की जा रही अत्याधुनिक संयुक्त एंटीरेट्रोवायरल थेरेपी एचआईवी से पूर्ण निदान के लिए उपयुक्त नहीं है। यह केवल वायरस को अव्यक्त करके उसे बढ़ने से रोक सकता है। अतः कथन तीन भी सही है और विकल्प डी इसका सही उत्तर है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कौन से कथन सही है। विश्व व्यापार संगठन के बाली मंत्री स्तरीय सम्मेलन में कृषि निर्यात सब्सिडी को समाप्त कर दिया था। ग्रीन वॉक सब्सिडी के तहत केवल विकासशील देशों की रियायतें दी जा सकती हैं। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन डी। विश्व व्यापार संगठन में कृषि व्यापार नीति ने सुधारों पर वर्ष 2000 में चर्चा प्रारंभ हुई, जिस पर वर्ष 2001 के दोहा मंत्री स्तरीय सम्मेलन के दौरान विस्तृत चर्चा की गई। वर्ष 2013 के बाली मंत्री स्तरीय सम्मेलन में मंत्रियों द्वारा कृषि नीतियों संबंधी महत्वपूर्ण निर्णयों को अपनाया गया था। वर्ष 2015 के नैरोबी मंत्री स्तरीय सम्मेलन में विश्व व्यापार संगठन के सदस्य देश कृषि निर्यात सब्सिडी को समाप्त करने के ऐतिहासिक निर्णय पर सहमत हुए हैं। इसे विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के बाद से कृषि में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार नियमों का सबसे महत्वपूर्ण सुधार माना जाता है। अतः कथन एक भी सही नहीं है। इस संगठन का बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन जिनेवा में 26 नवंबर से होना सुनिश्चित था, जो महामारी की वजह से संपन्न नहीं हो सका।
Green walk subsidy. Green walk subsidy के सामान्य मानदंडों के अनुसार सरकार द्वारा किए गए उपायों का उत्पादन या व्यापार पर कोई विकृत प्रभाव नहीं होना चाहिए। इसके तहत विकसित और विकासशील सदस्य देशों को रियायतें दी जाती हैं। अतः कथन दो भी सही नहीं है। इसके तहत विकासशील देशों को खाद्य सुरक्षा उद्देश्यों के लिए सरकारी स्टॉक होल्डिंग कार्यक्रमों के संचालन और शहरी एवं ग्रामीण निर्धन व्यक्तियों के लिए रियायती मूल्यों पर खाद्यान्न उपलब्ध कराने के संबंध में छूट प्राप्त है। इन सहायताओं को सार्वजनिक वित्त पोषण के माध्यम से संचालित सरकारी कार्यक्रमों द्वारा प्रदान किया जाना आवश्यक है और इसीलिए विकल्प डी इसका सही उत्तर है। अंतिम प्रश्न को देखिए। वैश्विक असमानता रिपोर्ट 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है। इसके अनुसार दक्षिण एशिया विश्व का सबसे असमान क्षेत्र है। इसके अनुसार सबसे कम असमानता उत्तरी अमेरिका में है। उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है? केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, एक, दो और तीन। सही उत्तर है ऑप्शन डी। वैश्विक असमानता रिपोर्ट 2022 विश्व भर में असमानता के विभिन्न पहलुओं पर सबसे अद्यतित और पूर्ण डेटा प्रस्तुत करती है। इसमें वैश्विक संपत्ति, आय, लिंग तथा पारिस्थितिकी असमानता शामिल है। यह विश्लेषण कई वर्षों तक के लिए किए गए शोध पर आधारित है। इस रिपोर्ट को विश्व असमानता लैब द्वारा प्रकाशित किया गया है। कथन एक सही नहीं है। रिपोर्ट के अनुसार मध्य पूर्व एवं उत्तरी अफ्रीकी विश्व का सबसे असमान क्षेत्र है। यूरोप में असमानता का स्तर सबसे कम है और इसीलिए कथन दो और तीन भी सही नहीं है। वैश्विक स्तर पर आय में लैंगिक असमानता काफी अधिक है। पारिस्थितिक असमानता केवल एक अमीर बनाम गरीब देश का मुद्दा नहीं है, बल्कि सभी देशों के भीतर एक उच्च उत्सर्जक बनाम कम उत्सर्जक का मुद्दा भी है और इसीलिए विकल्प डी इसका सही उत्तर होगा।